नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आप सबके लिए मैं बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आई हूँ। वैकेंसीज आउट हो चुकी है हाई कोर्ट की तरफ से। चार लोकेशन के लिए वैकेंसीज आउट हुई है। मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी कौन कौन सी लोकेशन के लिए यहाँ पे वैकेंसीज आउट हुई है और कौन कौन अप्लाई कर सकता है और क्या क्या सिलेक्शन प्रोसीजर इसमें आपका रहेगा। और लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए चारों नोटिस के लिए अलग अलग है। एक के लिए ट्वेंटी सिक्स अप्रैल है, मैं आपको डिटेल्स में बताती हूँ अभी चारों नोटिस डिटेल्स में कौन कौन अप्लाई कर पाएगा और कौन सी चार लोकेशन के लिए वैकेंसीज आउट हुई है। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और ऑल इंडिया में आप कहीं से भी, आपको पता है अपने चैनल का नाम है technical government job all over India, all India में कहीं से भी वैकेंसीज आउट होती है, मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी।
सैलरी स्टार्टिंग थर्टी थाउजेंड रहेगी।
अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली यूपीएससी की, और आप अगर किसी इंस्टीट्यूट से तैयारी कर रहे हो, आप सबको पता है कि वहाँ पर आपको बहुत सारे पैसे खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन इंडिया का सबसे लार्जेस्ट लर्निंग पॉइंट है अनअकैडमी। अगर आप कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत ही सस्ते कोर्स मिल जाते हैं अनअकैडमी पर। अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करते हैं, ये है रेफरल कोड, अगर आप इस रेफरल कोड को यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलता है। ऑफिशियल साइट है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे साइन अप करके रेफरल कोड यूज़ करते हैं आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और इसके साथ बाकी सारे कोर्सेज आपको फ्री में यहाँ पे मिल जाएंगे।
चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट की। सबसे पहले देखिए इसमें एज जो एज की जो लिमिट रहेगी वो आपकी 18 से 30 साल है, प्लस एज रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको दिया जाएगा। और सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका यहाँ पे टेस्ट होगा, ओनली टेस्ट होगा। और क्लर्क की वैकेंसीज आउट हुई है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और ये वैकेंसीज चार लोकेशन के लिए है, कौन कौन सी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ अभी। पहली जो वैकेंसी है वो है मद्रास के लिए, पच्चीस अप्रैल लास्ट डेट है, सिक्सटी एट पोस्ट होंगी। सेकंड जो वैकेंसी आउट हुई है वो है झारखंड के लिए, बाईस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस लास्ट डेट है, पच्चीस पोस्ट है। और क्लर्क की वैकेंसी है, ये क्लर्क कम रिसर्च असिस्टेंट की है और क्लर्क कम रिसर्च एसोसिएट की वैकेंसीज आउट हुई है, जहाँ पे इन्होंने लॉ डिग्री मांगी हुई है। और जो थर्ड लोकेशन है वो है कर्नाटक, ठीक है, बाईस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस लास्ट डेट है, बीस वैकेंसीज टोटल आउट हुई है उसके लिए। और तेलंगाना के लिए पंद्रह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस लास्ट डेट रहेगी और सिक्सटी सेवन पोस्ट है। चारों लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आप मद्रास, झारखंड, कर्नाटक, तेलंगाना से है, ज़रूर इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिएगा। और अगर आपने लॉ डिग्री की हुई है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching.